Back to my YouTube channel mathspathshala. आज हम फिर एक छोटा सा थ्योरम प्रूफ करेंगे। इस थ्योरम का स्टेटमेंट है, if M A is congruent to M A modulo N and G C D of M N is equal to D where N is equal to N dash D, then proof that A is congruent to B modulo N dash, that is A is congruent to B modulo M, N by D. ठीक है, तो अगर M A is congruent to M B modulo N है और एम और एन का gcd D है, जहाँ पे एन जो है वो किस तरह से डिफाइन है कि n is equal to N dash D हो है। ठीक है, तो हमें ये प्रूफ करना है कि A is congruent to B modulo N dash होगा, इसका मतलब है कि A is congruent to B modulo N by D हो जाएगा। ठीक है, तो गिवन है GCD of M N is equal to D, यहाँ पे हमें दिया हुआ है कि एम और एन की gcd one, सॉरी डी है, तो ये डी एम को भी डिवाइड करेगा और ये डी एन को भी डिवाइड करेगा। ये हमने अपने gcd वाले वीडियो में बताया हुआ था कि ये कैसे हो रहा है, ये पूरा डिफिनेशन मैंने अच्छे से डिस्कस किया हुआ है, तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसे भी देख लीजिएगा ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। तो अगर gcd M N का डी है तो डी एम को भी डिवाइड करेगा और डी एन को भी डिवाइड करेगा, और अगर डी एम को भी डिवाइड कर रहा है तो एक इंटीजर के इस तरह से एग्जिस्ट करेगा जेड में कि m is equal to D K हो जाएगा, और डी एन को डिवाइड कर रहा है तो एक integer n N dash Z में इस तरह से एग्जिस्ट करेगा कि n is equal to N dash D हो जाएगा। ठीक है, तो उसको हमने इक्वेशन नंबर वन मान लिया। अब हमें दिया हुआ है since GCD of M N is equal to D, ठीक है, gcd जो है एम और एन की वो डी है, तो एम की वैल्यू यहाँ पे डी के है और N is equal to N dash D है, तो यहाँ पे एम और एन की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, डी के डी एन डैश। ठीक है, तो G C D of D K comma D N dash is equal to D हो जाएगा। अब ये डी इन दोनों में से कॉमन हो जाएगा, ठीक है, और वो डी कॉमन होके इससे कैंसिल हो जाएगा तो बच जाएगा वन, तो मतलब G C D of K comma N dash is equal to one हो जाएगा। ठीक है, गिवन है M A is congruent to M B modulo N, हमें ये दिया हुआ है कि एम ए जो है वो एम बी मॉड्यूलो एन के कॉन्ग्रुएंट है। ठीक है, तो अगर एम ए एम बी के कॉन्ग्रुएंट है मॉड्यूलो एन के रिस्पेक्ट में, तो ये एन जो है वो M A minus M B को डिवाइड करेगा। और ये कैसे हो रहा है, ये कॉन्ग्रुएंसी के डिफिनेशन से हो रहा है और उसको भी हमने डिस्कस किया हुआ था आ, अपने एक वीडियो में, तो अगर आपने नहीं देखा है तो मैं आ, उसका डिस्क्रिप्श डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक डाल दूँगी, आप लोग प्लीज़ देख लीजिएगा। तो एन जो है वो M A minus M B को डिवाइड करेगा, दोनों में से एम को कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा N divides M into A minus B, ठीक है। अब सिंस जो gcd सॉरी हाँ एन की वैल्यू यहाँ पे क्या है, एन डैश डी है और एम की वैल्यू डी के है, ठीक। तो एम और एन की वैल्यू जब हम पुट कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, N dash D divides D K into A minus B, जहाँ पे N is equal to N dash D है और M is equal to D K है। तो अब ये डी और ये डी कैंसिल आउट हो जाएंगे तो क्या बच जाएगा, N dash divides K into A minus B. इसका मतलब अब जो gcd है यहाँ पे अगर हम देखें तो के और एन डैश की gcd 1 है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये दोनों एक दूसरे के रिलेटिवली प्राइम है या फिर को प्राइम है। तो किसी भी दो इंटीजर के रिलेटिवली प्राइम या फिर को, को प्राइम होने का ये मतलब होता है कि वो दोनों इंटीजर एक दूसरे को डिवाइड तो नहीं करेंगे, ठीक है। मतलब कि वो दोनों इंटीजर एक दूसरे को डिवाइड नहीं करेंगे, ये होता है दो इंटीजर के रिलेटिवली प्राइम या फिर को प्राइम होने का मतलब, ठीक है। तो यहाँ पे gcd 1 है तो ये दोनों एक दूसरे के रिलेटिवली प्राइम है, तो एन डैश जो है वो के को डिवाइड नहीं करेगा, इसका मतलब N dash A minus B को डिवाइड करेगा, ठीक है। अगर N dash A minus B को डिवाइड करेगा तो हम इसे कह सकते हैं कॉन्ग्रुएंसी की डेफिनेशन से कि A is congruent to B modulo N dash हो जाएगा, ठीक है। और एन डैश की वैल्यू यहाँ पे अगर n is equal to N dash D है तो डी को अगर हम यहाँ पे डिनोमिनेटर में यहाँ पे शिफ्ट करेंगे, मतलब यहाँ पे एन डैश के साथ डी मल्टीप्लाई में है तो इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो N dash is equal to N by D मिल जाएगा। तो यहाँ पे मॉड्यूलो एन डैश की जगह पे हम N dash D N by D रख देंगे तो मिल जाएगा is congruent to B modulo N by D, ठीक है। तो आई होप आप सबको ये छोटी सी थ्योरम अच्छे से समझ आई होगी। फिर भी आप लोगों को कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और कॉन्ग्रुएंसी वाला वीडियो और Greatest common divisor का भी वीडियो प्लीज़ देख लीजिएगा, वरना ये छोटी सी थ्योरम भी आप लोग को नहीं समझ आएगी, मतलब क्लियर नहीं होगा अच्छे से। तो वो सारे वीडियोस भी देख के बताइएगा, उसमें भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उसे ज़रूर कोशिश करूँगी उसे क्लियर करने की। और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.